महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे marg darshan पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, मैं बात करूंगी अमावस्या तिथि 2024। अमावस्या तिथि पे कुछ विशेष काम हमें करना होता है जिससे कि हमारे पितर प्रसन्न हों, और साथ साथ कुछ ऐसा काम करें जिससे कि हमारी कुंडली के सभी दोष खत्म हों। कुछ दोष ऐसे होते हैं जिनके बारे में हमने कभी किसी को दिखाया है तो पता है, और कुछ लोग जो अधिकांशतः लोग होते हैं उन्हें पता ही नहीं होता है कि दिक्कत क्या है और बस झेलते जाते हैं। चाहे वो दिक्कत घरेलू जीवन से हो गई या फिर काम में चल रही समस्याएं हो गई, लेकिन वो झेलते जाते हैं। अधिकांशतः लोगों को ये पता भी नहीं होता है समस्याएँ क्या हो रही हैं। तो आज ये जानेंगे कि आपको किसी भी तरह की समस्या है, यदि कुंडली की वो समस्या आपको पता है और यदि नहीं पता है तो भी आप एक काम करिएगा, निश्चित रूप से आप अपनी किसी भी तरह की चल रही समस्या से दूर हो सकते हैं। और बस इसको थोड़ा सा विश्वास बनाकर करना है और कम से कम 3-4 अमावस्या ही इस काम को आपको करना है। महीने में एक बार केवल अमावस्या अमावस्या करना है और ये समस्या आपके निश्चित रूप से, निश्चित निश्चित का मतलब कि अब मैं और क्या आपको गारंटी दे सकती हूँ, केवल कह सकती हूँ इसको करके देखिएगा, आजमा के देखिएगा। उपाय बेहद आसान है, जैसा कि आप जानते हैं, एकदम सरल सा उपाय है जिसे कि हर कोई कर सकता है। और दोस्तों, काफ़ी कमेंट आपके आ रहे हैं कि पूजा जो स्नान का शुभ मुहूर्त, तो आज की वीडियो में आप वो भी जानेंगे कि स्नान करने का सही और शुभ मुहूर्त क्या है। क्योंकि देखिए, अमावस्या पूर्णिमा में दो चीज़ों का बहुत महत्व होता है, पहला स्नान का और दूसरा दान का। तो अमावस्या तिथि में भी सुबह ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करते हैं, उसके बाद पितरों को तर्पण वगैरह करते हैं, पूर्णिमा में भी स्नान करते हैं, उसके बाद ही पूजा पाठ के कार्य प्रारंभ होते हैं। तो इस बार की जो अमावस्या है दोस्तों, वो हो रही है हमारी मतलब कि 7 तारीख से शुरू हो जा रही है, 7 मई को सुबह 11:41 पर, और तिथि का समाप्ति हो रही है 8 मई को सुबह 8:52 पर। अब जैसा कि जानते हैं, स्नान दान वगैरह तो उदया तिथि में होती है, तो ये जो है वो 8 तारीख को होगा। परंतु कुछ लोग जो है लक्ष्मी प्राप्ति के लिए हवन करते हैं या कुछ दीपक जलाते हैं, चौमुखा दीपक या अन्य तरह के मैं कई बार उपायों में बताई हूँ, तो दीपक जलाते हैं। तो उन लोगों का प्रश्न ये भी है कि हमें 7 या 8 किस दिन करना चाहिए। तो देखिए, आप ना करने को तो आप 7 को भी कर सकते हैं, लेकिन 8 को भी आप करें तो उत्तम होगा। तो कोई दिक्कत नहीं, आप 7 8 दोनों दिनों में चाहें तो कर सकते हैं। लेकिन आप 8 को अगर स्नान दान की अमावस्या मनाते हैं तो 8 की शाम को ही जो हवन करने वाला काम हो गया या फिर दीपक जलाने वाला जो चौमुखा दीपक वगैरह मैंने बताया था, वो सब 8 को कर सकते हैं। और 7 को भी आपका मन हो तो 7 को भी अमावस्या की रात्रि आपको प्राप्त हो रही है, तो आप उसमें भी ये सारे उपाय कर सकते हैं। अब दूसरी बात रह गई कि हमें जो है पूजा का शुभ और सही स्नान का मुहूर्त कौन सा है। देखिए, जो पहला मुहूर्त हमें मिल रहा है वो 4:11 पर मिल रहा है और 4:11 से 4:51 तक जो है रहने वाला है। इसके बाद लाभ मुहूर्त, उन्नति मुहूर्त में जो है स्नान कर सकते हैं आप 5:34 से आरंभ होकर 7:14 तक। तो मुझे लग रहा है कि ज़्यादा लोगों को ये मुहूर्त जो है वो अच्छा रहेगा और इस मुहूर्त में आप लोग 7:14 के बाद 14 मिनट तक स्नान कर लीजिएगा। इसके बाद आप दूसरा मुहूर्त भी देख सकते हैं, 7:14 से 8:55 तक। तो पूरा मतलब 8:55 लगभग 9 बजे तक आप स्नान कर सकते हैं। लेकिन ये ध्यान रहे कि अमावस्या का स्नान जल्दी से जल्दी कर लें आप लोग। तो कोशिश करें कि 7:14 वाला जो मुहूर्त है उससे पहले ही उसी में आप लोग स्नान कर लें। उसके बाद दोस्तों आपको सूर्य नारायण को जल देना है, ये विधि आप लोग जानते हैं। और उसके बाद जल देने के बाद आप अपने घर में तुलसी अवश्य सींचें दोस्तों, क्योंकि तुलसी हरिप्रिया है, इनकी पूजा से नारायण बहुत प्रसन्न होते हैं। तो तुलसी की पूजा सेवा करें। जिन लोगों की तुलसी सूख गई है वो किसी भी तरह से घबराएं नहीं, बिल्कुल ना घबराएं। बरसात आएगी तो आप नई तुलसी लेकर आए, अगर मिल जा रही है मार्केट में तो अभी ले आएँ, नहीं तो फिर आप नई तुलसी ले आएँ। तुलसी किस दिन लगाएँ तो देखिए, तुलसी आप गुरुवार, शुक्रवार, सोमवार इन दिनों में लगा सकते हैं। रविवार, मंगलवार को तुलसी नहीं लगाई जाती है। तो केवल इस बात का ध्यान आपको रख करके और अपने घर में तुलसी लगा लेना। अगर तुलसी हरी है तो आप देख रेख करिए, सेवा करिए, धूप से उन्हें बचा के रखिए। अब चलिए जान लेते हैं वो विशेष उपाय, क्योंकि स्नान दान के बारे में तो मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ, तो आगे एक ही बात को बताने का कोई मतलब नहीं बचता है। तो अब हम लोग जान लेते हैं दोस्तों कि वो कौन सा कार्य है। देखिए दोस्तों, सबसे प्रमुख चीज़ होती है हमारे शास्त्र में तुला दान। आप जानते हैं जितने दान हैं उसमें सबसे बड़ा दान कहा गया है तुला दान। तुला दान का मतलब होता है कि आप अपनी वजन के बराबर कोई भी चीज़ दान कर सकते हैं। वो चीज़ दान आप सोना कर सकते हैं, आप चांदी तो खैर ये सब बातें ही नहीं करना चाहिए, क्योंकि सोना चांदी उतनी मात्रा में तो सोचना भी नहीं है। लेकिन चीज़ें हैं तो मैं आपको बता देती हूँ कि हर चीज़ की जानकारी आपको भी रहे। तो जो पुराने समय में राजा महाराजा करते थे तो वो सोना चांदी हीरे जवाहरात का तुला दान करते थे। जब भी कोई संकट आता था तो उनके जो राज ज्योतिषी थे वो उन्हें इस प्रकार से बता करके उनकी समस्याओं का निदान करते थे। तो अब हम हैं बहुत छोटे इंसान, हम उस तरीके का दान नहीं कर सकते, परंतु हमको फ़ायदा चाहिए उतना ही या उससे भी बड़ा। तो हम क्या करेंगे, हम भी करेंगे तुला दान अमावस्या को। कैसे करेंगे तो देखिए, आप करेंगे, आप अपनी वज़न के बराबर चारा खरीद लीजिए। आप चारा हरा खरीद लें या फिर आप सूखा खरीद लें, कोई भी चारा खरीद सकते हैं। और ये ले जाकर आप किसी गौशाला में दान कर दीजिए और ऐसा कम से कम 3-4 अमावस्या आप कर दीजिए। अब करना ये है दोस्तों कि ये जैसे मान लीजिए आपको अपना वज़न पता है या फिर आप अपने लिए नहीं करना चाहते, अपने बच्चे की कोई समस्या है, अपने पति की कोई समस्या है, तो आप उतने बराबर चारा दान कर दीजिए। अब बहुत सारे लोगों का प्रश्न आएगा कि हम तो इतना नहीं कर सकते, नहीं हो पा रही है व्यवस्था। कोई बात नहीं, पहली चीज़ तो ये है कि चारा उतना महंगा नहीं होगा, आप चाहें तो कर सकते हैं, महीने में एक बार करना है। लेकिन ठीक है, अगर दिक्कत आ रही है उसमें भी तो आप क्या करिए कि जो जितनी आपकी व्यवस्था है, 10 रुपये 50 रुपये का, उतने का ही कुछ हरा चारा खरीद कर आप केवल amavasya amavasya किसी भी गौ माता को देना प्रारंभ करिए।
दोस्तों गारंटी से बताती हूँ कि आप 3-4 अमावस्या करिए, आपकी कुंडली का कोई भी दोष हो, कोई भी ग्रह खराब हो, कोई भी पितृदोष हो, काल सर्प दोष हो, मार्केश की दशा हो, आपको बहुत आराम मिलने लगेगा। और दूसरी चीज़ ना कि जो चीज़ें आपको चक्कर चक्कर जैसा घुमाती हैं, आप समझ ही नहीं पाते हैं समस्या कहाँ से है। बहुत सारी स्त्रियों की बात मैं कर रही हूँ, हमारी बहनें जो है पति से सपोर्ट नहीं मिलता, परिवार से सपोर्ट नहीं मिलता, और उनकी स्थिति यह है कि अब वो बहुत ज़्यादा मतलब एकदम दवाइयाँ खा रही हैं, डिप्रेशन की कंडीशन ऐसी है। एक बार इस उपाय को आजमा कर देखिएगा, महीने में एक बार करना है, आप केवल इस काम को करिए, अमावस्या अमावस्या करिएगा। अब बहुत सारे लोगों के मन में आएगा कि ये चीज़ें हम अमावस्या पे ही क्यों करें। देखिए दोस्तों, करने को कभी भी किया जा सकता है, लेकिन जब हमें कोई ऐसा समय मिले, देखिए इसमें ना सूर्य और चंद्रमा दोनों की अनुपस्थिति होती है, इसलिए ये चीज़ें जो है वो थोड़ा ज़्यादा प्रभावशाली होती है। जो शक्तियाँ होती हैं, जो थोड़ा सा नकारात्मक शक्तियाँ होती हैं, उनकी जो तीव्रता होती है वो बढ़ जाती है, और इन्हीं को ख़त्म करने के लिए उसी काल में हम दान करते हैं अमावस्या के दिन। तो 7-8 तारीख से कभी भी शुरू कर सकते हैं। और जो छोटे बच्चे होते हैं, जिनको भी आप लोग कमेंट में भी करते हैं कि दीदी बच्चे बहुत बीमार हैं, आँख से दिक्कत है, कुछ भी दिक्कत है ना, तो आप केवल केवल अमावस्या को बच्चे के बराबर दान करके कोई अनाज या चारा आप गौशाला में बस केवल भिजवा करके देखिएगा, बहुत आराम हो जाएगा बिना कुछ किए। तो ये काफ़ी आसान उपाय है और हर कोई कर सकता है। और हाँ दोस्तों, एक चीज़ और बता दूँ कि आज रात यानी कि 6 तारीख को, 6 मई को रात को 8:30 बजे मैं लाइव जुड़ रही हूँ। टाइम हो तो आइएगा ज़रूर, क्योंकि जानते ही हैं बहुत ज़्यादा विशेष और महत्वपूर्ण बातें हम सभी मिलकर करते हैं और आप लोगों से मिलकर बहुत अच्छा लगता है। तो इस बार जो है काफ़ी लेट हो चुका है, लेकिन कोशिश कर रही हूँ कि आप सभी, हम सब जुड़ें। तो समय हो तो ज़रूर जुड़िएगा, मैं बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रही हूँ आपके आने का। आप भी थोड़ा सा समय निकाल कर आएंगे तो मुझे अच्छा लगेगा। चलिए, तो ये तुला दान वाला जो काम है वो कर लीजिएगा, और मुझे नहीं लग रहा है कि इसमें किसी भी तरह का कोई संशय होगा। अगर गौ माता दूर हैं तो देखिए आप उस दिन पैसे निकाल दीजिए, जाकर अन्य किसी दिन दे दीजिए। लेकिन देखिए आनंद जानना चाहते हैं ना, इसको देखना चाहते हैं, तो आप ना उसी दिन कोशिश करें कि आप तुला दान करें। हस्बैंड को कोई दिक्कत चल रही है, कुछ भी ऑफिस में उनके साथ ठीक नहीं हो रहा है, उनको काम नहीं मिल रहा, कोई भी दिक्कत है, मतलब आप समझ लीजिए कोई मतलब कोई, तो आप इस काम को कर लीजिए। रोग बीमारी हर तरह की समस्या के निदान का ये बहुत ही अच्छा और बहुत सरल उपाय है, इसे कर लीजिएगा और बहुत ज़्यादा पैसे भी आपके नहीं खर्च होंगे। और दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हाँ लाइव में जुड़ जाइएगा, क्योंकि लाइव में जुड़कर हम करेंगे बहुत सारी बातें। चलिए मिलती हूँ अन्य वीडियो में, धन्यवाद। हर हर महादेव।